गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में जो कि हम रिव्यू करने वाले कक्षा छः सामाजिक विज्ञान के पेपर का। तो स्टूडेंट, ये अर्धवार्षिक का पेपर है और समय इसका दो घंटा निर्धारित रहता है, पूर्णांक हंड्रेड का। ठीक है, समझ में आ गया आपको? तो चलिए नोट, सभी प्रश्न करना अनिवार्य है, प्रत्येक प्रश्न के अंश समान है। ठीक है, तो प्रश्न नंबर एक, इतिहास किसे कहा जाता है? तो ये इतिहास किसे कहा जाता है, आपको ये लिखना है। प्रश्न नंबर दो, दूसरा, नवपाषाण युग में मानव का मनोरंजन का महत्वपूर्ण साधन क्या था? तो ये आपको लिखना है। प्रश्न नंबर तीन, सिंधु घाटी की सभ्यता अथवा हड़प्पा संस्कृति पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। प्रश्न नंबर चौथा, सौरमंडल के पांच ग्रहों के नाम लिखिए। प्रश्न नंबर पाँच, ग्लोब किसे कहते हैं? इसके गुण दोषों का भी विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए। प्रश्न नंबर छः, राष्ट्रीय ध्वज किन किन राष्ट्रीय दिवसों पर फहराया जाता है? तो ये तो सरल था, सरल है एकदम। चलिए प्रश्न नंबर सात, ग्रामीण और पिछड़े क्षेत्रों में लड़कियों की दशा का वर्णन कीजिए। तो ये आपको करना है। अगर आपको ये सब हल सहित चाहिए होता है तो आप कमेंट में बोल सकते हैं और मैं ये आपको हल सहित बता दूंगा। चलिए आगे चलते हैं। तो प्रश्न नंबर आठ, सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए और गलत पर गलत का। ठीक है, तो चलिए क मतलब ये सही विकल्प का चिन्ह लगाना है, इस पर गलत गलत का चिन्ह नहीं रहता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क, धर्मशास्त्र के अनुसार मनुष्य औसत जीवन मान माना जाता है। तो धर्म के अनुसार जो है कि मनुष्य मनुष्य का औसत वर्ष जो है कि निर्धारित रहता है हंड्रेड वर्ष, तो ये सही है। प्रश्न ख, सामवेद कौन सा वेद है? तो ये आपको लिखना है। चलिए प्रश्न नंबर ग, वैदिक युग कितने भागों में विभाजित किया गया है? तो ये दो भागों में विभाजित किया गया है। चलिए आगे चलते हैं अब हम। और प्रश्न नंबर घ, वैदिक आर्यों, ये देख लीजिए प्रश्न, वैदिक आर्यों का आर्थिक जीवन केंद्रित था, तो ये आप लिख सकते हैं। अंग, सिंधुवासी पीपल के वृक्ष को मानते थे, तो ये आप लिख सकते हैं। प्रश्न नंबर नौ, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो आपको रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है। दोनों बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा पृथ्वी की कहलाती है, तो ये आपको लिखना है। ख, पृथ्वी की उत्तरी एवं दक्षिणी ध्रुव के मध्य स्थित कल्प काल्पनिक रेखा, ये सब लिख लीजिए आप। ग वाला भी लिख लीजिएगा आप इसी तरीके से, घ वाला भी और अंग वाला भी कर लीजिए आराम से। फिर प्रश्न नंबर दस, सही के सामने सही तथा गलत के सामने गलत का चिन्ह लगाइए। प्रश्न नंबर क, दसवां का, सरकार जानता है कि वसूली नहीं करती है, तो ये आप सही गलत कर लीजिए। ख, देश की सीमाओं की सुरक्षा करना सरकार का उत्तरदायित्व है, ये आप सही कर लीजिए। ग, सरकार सड़क, विद्यालय तथा अस्पताल बनवाने में धन व्यय नहीं करती है, तो ये आप कर लीजिए।
प्रश्न घ, भारत में चौदह सौ से ज़्यादा भाषाएँ बोली जाती हैं, सही है या गलत है आप कर लीजिए। अंग, कुछ धर्मों का जन्म भारत के उपमहाद्वीप से हुआ है, तो यही मतलब करना है आपको, सही है या गलत ये आप कर लीजिए आराम से, ठीक है। चलिए।